इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के रामपूर से आ रही है जहां सांसद आजम खान के परीजिनों पर जेल में फांसी घर की जमीन पर कबजे के आरोप लगाए गए हैं समाजवाजी पार्टी के कदावर निता और रामपूर से सांसद आजम खान के खिलाफ ताबर तोर मुकदमे दर्ज हो रहे हैं इसमें आजम खान के साथ उनके परिवार के भी कई लोग पर केस दर्ज हो चुके हैं कई केसों में जमीन पर अवैद कब्जे के साथ भेंस चोरी, बक्री चोरी तक के आरोप लगे हैं। उधर आजम खान के समर्थन में समाजवादी पार्टी सड़त पर उतराई है। इसी बीच आजम खान के परिवार पर एक और आरोप लगा है। इसमें आजम खान की पत्नी तजीन फात्मा और बेहन पर जेल के बगले में फांसी घर की जमीन का कबजा करने का आरोप लगा है भाजपा नेता अकास सक्सैना ने इसकी शिकायत जिलाधिकारी से की है आज जिला दिकारी को दी गई अपनी शिकायत में भाजपा नेता अकास सक्सैना ने आरोप लगाया है कि जेल में बने फांसी घर के भूमी आजम खान के कबजे में हैं जिला जेल में जिस ठान पर एक समय में फांसी घर हुआ करता था वह जमीन अज आजम खान वह उसके परिवार के कबजे में हैं भाजपा नेता अकास सक्सैना के सिकायत पर जिला दिकारी ने जिला कारगर की जमीन की नापतोल के दिये जाने के आदेश दिये हैं मामले में जिला अधिकारी ने जांच के आदेश दे दिये है डियम के नुसार जांच के बाद उचित कारेवाही की जाए। ये सारी जमीने अपने अपने रिष्टेदारों और अपने कारेकरताओं के वहाँ पर उनको कबजा करवाया आज उसमें बैंक चल रहे हैं उनके घर चल रहे हैं और जो रिष्टेदार हैं उनके बड़ी बड़ी वहाँ पर आलिशान कोटियां बनी हुई हैं। जिलादेकारी मौधे को यह सारी शिकायत दी थी उन्होंने नगरपालिका का रिकॉर्ड चेक करवाया और मेरी शिकायत को सही पाया मुझे अब पूर विश्वास है कि इस मामले में जल से जल बड़ी कारवाई होगी और इसमें सबसे बहत पूर बात यह है कि आजम चाहते थ जेलों की दिवारों को तोड़के तो सारा जांच का विशह है और मुझे लगता है अब बहुत जल्द इसमें बड़ी कारवाई होगी जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद